हेलो एवरिवान कैसे हैं आप सब आशे करते हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे आज मैंने पहुत दिनों के बाद वीडियो बनाया है क्योंकि आज कल टाइम बहुत कमल पाता है बच्चों के साथ में बच्चों के एक्जाम सटल रहे थे खुशश करूंगे में आगे वीडियो बनाऊंगी आज मैंने बनाया बच्चों के लिए Special Burger मेरे समयां कि इंडिया थैस है रचिक बना कर दिया मैंने लिए मेड्यम साइज के यार शुक्राइब और मेने मार या dilemma कर लिया है उसमें नमक जाने यह जो पिज्दा के साथ स्प्रिंकल साते हैं यह मैं एड़ करूंगी और एक चिली फ्लेक्स मैं एड़ करूंगी पूरा वीडियो में आपको नहीं दिखा पाई क्योंकि मैं ब्रेक्पास्ट में बना रही हो तो थोड़ा टाइम कम था तो मैं जल्दी जल्दी इसको बनाया अच्ँअ के लिए इसको लेखियो गया तिक्की को मैं यह है कि बनकर बिल्कुल तयार हो जाएगी बरगर बनाने के लिए यह बहुत ही टेस्टी बर्गर बनेगा इसके लिए हम एक बन लेंगे, देखे छो मैंने बीट से काटकर रखा हुआ है और हमने पनीर के शलाइस लिए हैं एक बर्गर में एक शलाइस की जूरुत पड़ेगी, एक शलाइस हमें उसमें पनीर का रखेंगी हमbayर मेन इसडाला तो बटन नाइस अच्छे से फैला देंगे और उसमें हम खेरे की स्लाइस को टुकुड़ों में काटकर हम खेरे की स्लाइस जो रखशी हुए थे पहले से हैं उसके ऊपर अच्छे से लगा देंगे अभी में वीडियो आपको बहुत जल्दी में बता रही हूँ क्योंकि समय बहुत कम होता है अब ब्रेकफास्ट के समय बच्चों को वैसे भी स्कूल की जाने के लिए लेट होती है मैं फिर भी कोशिश करूँगी जल्दी जल्दी बताती हूँ आपको इसके उपर मैंने एक पनीट का स्लाइस रख दिया है अब इसके उपर मैं जो मैंने टिक्की बनाकर त्यार की है वो टिक्की में इसके उपर रख दोगी उसको हाथ से अच्छी से जबा देंगे अफिर इसके उपर हम थोड़ा सा टमेटो कैचप डालें अब देखे मैं वेश्यास110, a.m.C.K.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.C.Йающ चभी, पसपषаешь घार, बूर्क्रोषण दम्मी पदोन कासे द़ूसे भार, रहन दै चारो तरब से इसको दबाने के बाद हम इसको टुकडों में काट लेंगे यह देखिए मैंने इसको टुकडों में काट लिया है और यह हमारा बहुत ही स्वाधिस्ट बर्गर बनके तयार है ये बच्चों को तो बहुत पसंद आता है और ये बहुत जल्दी बन भी जाता है इसको बनाने में हमें ज़्यादा समय नहीं लगता है मुस्किल से 10 मिनट का टाइम लगता है थोड़ा से समय बस टिक्की बनाने में लगता है अगर टिक्की हमारी पहले से बनी हो तो यह दस मिनट से जादर समय नहीं लगता है इसको बनाने को आपको मेरी ये रेसीपी पसंद आए तो वडियो को लाइक कीजिएगा मेरे चैनल को सबस्क्राइब कीजिएगा मिलते हैं अगली वडियो में तब तक लिए बाए